Dear student, आज की क्लास में हम आप लोगों के सामने femina miss India दो हज़ार तेईस के संबंध में बताने जा रहा हूं। और ये जो femina miss India है, अभी हाल फिलहाल में इसकी घोषणा की गई है, जिसकी घोषणा पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को की गई है। और इस femina miss India में मैं आप लोगों को जितना भी स्टैटिक जीके से रिलेटेड क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है उसको लेते हुए आपका current affairs तक की क्लास को मैं कवर करूंगा। तो ये जो femina miss India प्रतियोगिता है, ये सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि ये femina miss India प्रतियोगिता किससे रिलेटेड है। तो पहले तो आप लोग हेडिंग बना लीजिए, femina miss India दो हज़ार तेईस, femina miss India दो हज़ार तेईस। अब पहला इस पर क्वेश्चन बन जाता है कि femina miss India प्रतियोगिता किससे संबंधित है। तो ये femina miss India प्रतियोगिता जो है एक सौंदर्य प्रतियोगिता है, एक सौंदर्य प्रतियोगिता। और ये जो सौंदर्य प्रतियोगिता है इसमें भारत के सभी राज्यों के और सभी केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतियोगी भाग लेते हैं, जो महिलाओं से संबंधित एक सौंदर्य प्रतियोगिता मानी जाती है। अब सौंदर्य का मतलब ये नहीं हो गया कि केवल सुंदरता ही मायने रखती है। इसमें एक तरीके से कई स्टेज में आप लोगों का एग्ज़ाम के रूप में होता है, जैसे कि स्विमिंग हो गया, फिर उसके बाद फिजिक स्ट्रक्चर हो गया, फोटो सेशन हो गया, ये सारी चीज़ों को करते हुए लास्ट में इन सभी प्रतियोगियों से इंटरव्यू भी लिया जाता है और उस इंटरव्यू में टॉप टेन को छांटा जाता है। इंटरव्यू से पहले टॉप टेन लोगों को उसमें छटाई की जाती है और उसी टॉप टेन से इंटरव्यू लिया जाता है और उसी इंटरव्यू के पश्चात जो उसमें से फर्स्ट सेकंड थर्ड आता है उसमें प्रथम को प्रथम प्रतियोगी को femina miss India घोषित किया जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट हो गया कि femina miss India क्या है, एक सौंदर्य प्रतियोगिता है। और इसका आयोजन, दूसरा पॉइंट, आयोजन कितने वर्षों पर होता है। तो इसका जो आयोजन होता है वो प्रत्येक वर्ष पर किया जाता है। इसका आयोजन जो है वो प्रत्येक वर्ष पर किया जाता है। और इसमें जो भी femina miss India विजेता होता है वही व्यक्ति मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करता है। मतलब जो femina miss India प्रतियोगिता में विजेता घोषित किया गया, यही आगे चल करके आपका जब मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता विश्व स्तर की सौंदर्य प्रतियोगिता मिस वर्ल्ड का जब आयोजन किया जाता है तो यही प्रतियोगिता, यही इसी का विजेता जो है जा करके मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करता है। तो अब यहाँ पर आते हैं कि इसका आयोजन प्रत्येक वर्ष होता है और प्रत्येक वर्ष जब आयोजन होता है तो इसका पहला आयोजन किस वर्ष किया गया था, तो ये आपका उनसठवां था। और इसका प्रथम आयोजन जो किया गया था वो उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया था।
पहली बार जो आयोजन हुआ था वो प्रथम आयोजन किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया था। अब जाहिर सी बात है कि जब प्रथम आयोजन किया गया होगा तो पहली बार किसी न किसी प्रतियोगी को विजेता घोषित किया गया होगा। तो जो प्रथम विजेता थे, अब अगला पॉइंट निकल आता है प्रथम विजेता या प्रथम प्राप्तकर्ता। और प्रथम प्राप्तकर्ता में आपके थे मेहर क्रिस्टिलिनो, मेहर क्रिस्टिलिनो। और ये जो मेहर क्रिस्टिलिनो थी इन्हें उन्नीस सौ चौंसठ में पहली बार फेमिना मिस इंडिया घोषित किया गया। मेहर क्रिस्टिलिनो मिस्त्री इनका पूरा नाम है। और ये किस राज्य से रिलेटेड थी? तो ये आपका महाराष्ट्र राज्य से बिलोंग करती थी। तो इस तरीके से आपका प्रथम प्राप्तकर्ता में मेहर क्रिस्टिलिनो मिस्त्री जो कि महाराष्ट्र से रिलेटेड थी, जिन्हें प्रथम फेमिना मिस इंडिया घोषित किया गया। अब दो हज़ार तेईस से तेईस का जो विजेता है उसको जानने से पहले दो और पहले का हम लोग जान लेते हैं कि उन दो प्रतियोगिताओं में विजेता कौन था। तो दो हज़ार तेईस ये घोषित कब हुआ है? दो हज़ार तेईस। अब दो हज़ार तेईस से पहले दो हज़ार इक्कीस का प्राप्तकर्ता कौन था? तो दो हज़ार इक्कीस के प्राप्तकर्ता थे प्राप्तकर्ता थी मनसा वाराणसी, मनसा वाराणसी। और ये जो मनसा वाराणसी थी ये किस स्टेट की थी? तो ये तेलंगाना स्टेट से बिलोंग करती थी। तो दो हज़ार इक्कीस के प्राप्तकर्ता में मनसा वाराणसी। अब दो हज़ार बाईस का प्राप्तकर्ता, तो दो हज़ार बाईस की जो प्राप्तकर्ता के रूप में शामिल हुई थी वो सीनी सेट्टी, सीनी सदानंद शेट्टी, पूरा नाम इनका है सीनी सदानंद शेट्टी। और ये सीनी सदानंद शेट्टी किस राज्य से बिलोंग करती थी? तो ये कर्नाटक राज्य से बिलोंग करती थी, ये कर्नाटक राज्य से बिलोंग करती थी। तो इस तरीके से ये आपका जो भी फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता से रिलेटेड आपका स्टैटिक जीके बनता है वो हमने आपको पूरा बता दिया कि फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता जो है एक सौंदर्य महिलाओं की एक सौंदर्य प्रतियोगिता है जिसका आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाता है। और इस फेमिना मिस इंडिया का जो भी विजेता होता है वो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व करता है। उसके बाद से इसका जो फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता का जो पहली बार आयोजन किया गया वो उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया और प्रथम प्राप्तकर्ता के रूप में महाराष्ट्र की मेहर क्रिस्टिलिनो मिस्त्री के रूप में घोषित किया गया था। जबकि दो हज़ार इक्कीस में फेमिना मिस इंडिया मनसा तेलंगाना की मनसा वाराणसी को घोषित किया गया और दो हज़ार बाईस की जो फेमिना मिस इंडिया थी वो सीनी सदानंद शेट्टी कर्नाटक की रहने वाली थी। अब हम लोग <clears throat> आते हैं दो हज़ार तेईस, और दो हज़ार तेईस Femina Miss India Femina Miss India की घोषणा कब की गई? तो इसकी घोषणा अभी हाल फिलहाल में पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को की गई, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को। और इसका जो आयोजन किया गया था वो आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो वो आयोजन आपका इम्फाल इम्फाल मणिपुर में किया गया था, इम्फाल मणिपुर। तो आपका <clears throat> ये संस्करण कौन सा था? तो ये संस्करण में अगर चाहें तो आप लोग नोट कर सकते हैं, ये आपका उनसठवां संस्करण, उनसठवां संस्करण। तो इस तरीके से आपका उनसठवां फेमिना मिस इंडिया उनसठवां फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता का आयोजन पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को इम्फाल मणिपुर में किया गया। अब इसमें दो हज़ार तेईस का प्राप्तकर्ता कौन था? तो दो हज़ार तेईस में जिसे फेमिना मिस इंडिया घोषित किया गया वो थी आपकी नंदिनी गुप्ता, नंदिनी गुप्ता। और ये नंदिनी गुप्ता किस स्टेट से बिलोंग करती हैं? तो ये नंदिनी गुप्ता जो हैं राजस्थान राज्य से बिलोंग करती हैं। तो इस तरीके से आपका <clears throat> दो हज़ार तेईस का फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता राजस्थान की नंदिनी गुप्ता के द्वारा जीता गया। और उसके बाद से यही सीनी सदानंद शेट्टी ने सीनी सदानंद शेट्टी ने नंदिनी गुप्ता को फेमिना मिस इंडिया का ताज पहनाया। और यही नंदिनी गुप्ता जो हैं जा कर के अब आने वाले समय में जो नवंबर दिसंबर में मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता आयोजित होती है उसमें ये जा कर के भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। अब आपका फर्स्ट रनर अप कौन हुआ था? फर्स्ट रनर अप मतलब नंदिनी गुप्ता तो आपका क्या हो गई, विजेता के रूप में हो गई। तो फर्स्ट रन अप रनर up का मतलब हो गया सेकंड पोजीशन किसका था? तो इसमें श्रेया पुंजा, श्रेया पुंजा। और ये श्रेया पुंजा जो थी ये फर्स्ट रनर अप के रूप में घोषित की गई। और ये श्रेया पुंजा जो हैं दिल्ली स्टेट से प्रतिनिधित्व किया, दिल्ली स्टेट से। उसके बाद से सेकंड रनर अप कौन था? तो सेकंड रनर अप में आपका थोना ओजम स्ट्रेला, थोनम थोना ओजम Strela, second runner up Thona Strela Onja, जो कि फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता <clears throat> फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता <clears throat> सेकंड रनर अप के रूप में घोषित की गई। और ये किस स्टेट की रहने वाली हैं? तो ये मणिपुर की, मणिपुर।
इनका पूरा नाम अभी और आगे है, थोना स्ट्रेला ओंजा लुआंग लुआंग। तो इस तरीके से मणिपुर की थोना स्ट्रेला ओंजा जो थी वो आपका सेकंड रनर रनर अप के रूप में घोषित की गई। तो अब एक तरीके से current affairs आपका ये हो गया कि femina miss India दो हज़ार तेईस की घोषणा पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को इम्फाल, मणिपुर के इम्फाल में घोषित किया गया, जिसमें विजेता के रूप में राजस्थान की नंदिनी गुप्ता को शामिल किया गया। सेकंड पोजीशन दिल्ली की श्रेया पुंजा को प्राप्त हुआ और थर्ड पोजीशन मणिपुर स्टेट की थोना स्ट्रेला ओंजा लुआंग को प्राप्त हुआ। अब इस प्रतियोगिता में कुल मिलाकर के आपका भारत के तीस राज्यों द्वारा पार्टिसिपेट किया गया। इस तीस राज्यों में आपका केंद्र शासित प्रदेश के भी कुछ प्रतियोगी थे और उसके बाद से आपका स्टेट के भी कुछ प्रतियोगी <coughs> कुछ प्रतियोगी शामिल थे। अब जब <clears throat> ये इस तरीके की घोषणा की गई तो इसमें जो जजों का पैनल था, न्यायाधीशों का प्रतियोगिता के लिए जो पैनल गठित किया गया था, उस पैनल में पाँच छः लोग शामिल थे, जिसमें न्यायाधीश के पैनल में आपका नेहा धूपिया, जो कि आपका दो हज़ार दो में इन्हें femina miss India घोषित किया गया था। तो पहला आपका न्यायाधीश के रूप में नेहा धूपिया हो गई। दूसरा है आपका लैसराम सरिता देवी, और ये लैसराम सरिता देवी का संबंध जो है बॉक्सर के रूप में जाना जाता है। ये एक तरीके से मुक्केबाजी प्रतियोगिता की खिलाड़ी रही हैं। तीसरा है आपका टेरेंस लुइस, और टेरेंस लुइस जो थी ये कोरियोग्राफर थी। उसके बाद से जो चौथी थी वो आपका नम्रता जोशीपुरा, और नम्रता जोशीपुरा जो हैं वो फैशन डिज़ाइनिंग से संबंध रखती हैं। उसके बाद से पांचवा जो हैं वो रॉकी स्टार, और ये भी फैशन डिजाइन डिजाइनर से रिलेटेड है। और छठवें के रूप में न्यायाधीश के रूप में शामिल हुए थे न्यायाधीश के पैनल में, वो थे हर्षवर्धन कुलकर्णी, और ये फिल्म निर्देशक के रूप में कार्य करते हैं। तो इस तरीके से कुल मिलाकर के छः लोगों का एक पैनल गठित किया गया था और इसी छः लोगों के द्वारा femina miss India दो हज़ार तेईस का चुनाव किया गया। तो आपका ये टोटल जीके आपका femina miss India से current affairs का जीके कंप्लीट होता है। इसमें फिर से मैं एक बार आपको रिपीट कर देना चाहता हूं कि femina miss India दो हज़ार तेईस जो था ये कौन सा संस्करण था, तो उनसठवां संस्करण था, और इस उनसठवें संस्करण की घोषणा आपका पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को इम्फाल में किया गया। और ये femina miss India जो बनी वो राजस्थान की नंदिनी गुप्ता को विजेता के रूप में घोषित किया गया, जबकि दिल्ली की श्रेया पुंजा को फर्स्ट पोजीशन और उसके बाद से सेकंड पोजीशन में आपका था मणिपुर की थोना स्ट्रेला ओंजा लुआंग। और इसके साथ साथ जो भी जज वगैरह पैनल में शामिल थे उन जजों का नाम हमने बता दिया, जिसमें मुख्य रूप से दो हज़ार दो में femina miss India विजेता घोषित की गई नेहा धूपिया थी। उसके बाद से नेहा धूपियों धूपिया के अलावा आपका कुछ बॉक्सर भी थे, जिसमें आपका लैसराम सरिता देवी जो कि मुक्केबाजी से रिलेटेड हैं, टेरेंस लुइस कोरियोग्राफर, नम्रता जोशी पूरा fashion designer, Rocky Star fashion designer और हर्षवर्धन कुलकर्णी फिल्म निर्देशक। तो एक हिसाब से अगर देखा जाए तो ये आपका जो भी femina miss India प्रतियोगिता है ये आपका स्टैटिक जीके के साथ साथ पूरा आपका current affairs कंप्लीट होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.